हे फ्रेंड्स, देखिए आज जिस कंपनी की हम बात करने वाले हैं वो कंपनी बहुत छोटी कंपनी है, तीन करोड़ उनहत्तर लाख की, और करंट प्राइस सिर्फ बारह रुपये का है। साथ ही साथ निन्यानवे रुपये इसका हाईएस्ट था, निन्यानवे रुपये अस्सी पैसे, और लो था दस रुपये पचास पैसे। और डिविडेंड यील्ड देखिए, डिविडेंड देती है चौदह सौ इक्कीस परसेंट का। ये बारह रुपये का शेयर है, लेकिन अभी तक आप यकीन नहीं मानेंगे इसने एक सौ दो रुपये तक का जो है डिविडेंड वो दे चुका है ये। और बुक वैल्यू है इसकी सात सौ तिरासी रुपये, तो बहुत बहुत ही नीचे ट्रेड कर रहा है अपनी बुक वैल्यू से। अगर आर ओ ई देखेंगे हम इसका, तो आर ओ ई देखते हैं अट्ठाईस दशमलव सात परसेंट, फेस वैल्यू दस की है और आर ओ सी है अड़तीस पॉइंट फाइव परसेंट का। तो दोस्तों कौन सी है कंपनी आगे जानेंगे, लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ अगर कोई आप Stocks हमसे डिस्कस करना चाहते हैं तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में, हम कोशिश करेंगे उस पर एक डिटेल वीडियो बना दी जाए। तो चलिए देख लेते हैं कंपनी का क्या कामकाज है, करती क्या है ये। साथ ही साथ देखेंगे कि जो ये कंपनी है कई देशों में देखिए एक्सपोर्ट भी करती है, देखेंगे कहाँ कहाँ ये एक्सपोर्ट करती है, सारी चीज़ इसके बारे में आज हम जानने की कोशिश करेंगे। देखिएगा कंपनी जो है blade, gear pulser, Allen key and set, tools trolley, तो ये बहुत सारी चीज़ हैं, स्प्रिट लेवल, ये सारी चीज़ें ये बनाती है, इसमें काम करती है। और देखिए एक्सपोर्ट करती है इन चीज़ों को कहाँ कहाँ, यूके में, USA, Denmark, Israel, Germany, Sweden, Norway, तो बहुत बहुत बड़े देश हैं, बहुत बहुत जहाँ ये इनको एक्सपोर्ट करती है। लगभग लगभग पूरी दुनिया में इसका एक्सपोर्ट का काम है। और देखिए जो फाइनेंशियल ईयर था 2021, उसमें जो है कंपनी ने प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करके इससे तेईस परसेंट कमाया है। और ट्रेड में जो व्यापार होता है, सेल ऑफ ट्रेड प्रोडक्ट, इसमें चौहत्तर परसेंट से इसका रेवेन्यू आया है। और जो स्क्रैप है इससे भी तीन परसेंट का इसका रेवेन्यू लगभग आया है। तो कंपनी बहुत अच्छा वर्क कर रही है। तो दोस्तों अगर कंपनी में आप अगर हज़ार रुपये भी इन्वेस्ट कर देते हैं तो कम से कम दस हज़ार रुपये का तो आपका डिविडेंड के रूप में ही आता रहेगा। और अब जो है कंपनी के कुछ प्रोज और कुछ कॉन्स देख लेते हैं। देखिएगा कंपनी हैज़ रिड्यूस्ड डेप्ट, यानी कि अपने डेप्ट को कम कर रही है और ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है। अपनी बुक वैल्यू से देखिए कितने सस्ते पे मिल रही है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू टाइम्स, तो बहुत सस्ते पे कंपनी मिल रही है। और सबसे बड़ी चीज़ जो है जिसको हमने डिस्कस किया है पहले भी, डिविडेंड यील्ड है इसका देखिए चौदह सौ इक्कीस परसेंट का, और लास्ट पाँच सालों में प्रॉफिट ग्रोथ जो है साढ़े बयालीस परसेंट से सी एच आर से ये बढ़ी है। साथ ही साथ पिछले तीन सालों में जो इसने रिटर्न दिया है वो लगभग दिया है आर ओ ई पच्चीस दशमलव आठ परसेंट का पिछले तीन सालों से। कॉन्ज में देखेंगे, कॉन्ज में दिया है कंटिन्यू लाइबिलिटी ऑफ 1.32 करोड़, यानी कि इसकी कुछ लाइबिलिटी है एक करोड़ बत्तीस लाख रुपए की, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। इसके कुछ पीयर कंपैरिजन देख लेते हैं। देखिए इसके जो कंपैरिजन में कंपनियां हैं Bharat Forge, Sona B L W, और ए आई ए, तो ये कुछ बड़ी बड़ी कंपनियां, महिंद्रा, ये कुछ बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो इसके कंपैरिजन में आती हैं, आप देख लीजिए। और इस कंपनी का नाम है देखिए टपारिया टूल्स। यहाँ देखेंगे देखिए कंपनी की 10 साल में जो है 12% से सेल्स बढ़ी है, 5 साल में भी, 3 साल में भी, लेकिन इस साल जो है 18% से। और कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो 10 साल से 24% का है, 5 साल से 43%, 3 साल से 40% और इस साल जो है 20% का प्रॉफिट इस बार थोड़ा सा कम हुआ है। बैलेंस शीट देखेंगे देखिए शेयर कैपिटल है हमेशा 3 का रहा है और रिजर्व रहे हैं देखिए जो 27 करोड़ के कभी हुआ करते थे 2011 में, आज ये बढ़कर पहुंच गए हैं 235 करोड़। और बोरोइंग का देखिए जो 16 करोड़ हुआ करती थी वो आज जीरो है, तो बिल्कुल डेब्ट फ्री कंपनी ये हो गई। लास्ट में कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। देखिए प्रमोटर्स ने जो है उनहत्तर पॉइंट बहत्तर का होल्डिंग बना रखी है हमेशा से ही सन 2019 से, और पब्लिक के पास है 30.28% सिर्फ। देखिए प्रमोटर्स जो है 25% से ज़्यादा ले भी नहीं सकते हैं और पब्लिक जो है इसमें सेल करती नहीं है क्योंकि 12 रुपये का शेयर है और 100 रुपये से ऊपर का तो इसमें डिविडेंड ही मिल जाता है, तो पब्लिक भी क्यों बेचेगी, बस यही है। लास्ट में कंपनी का नाम एक बार फिर से देख लेते हैं। देखिए कंपनी का नाम है टपारिया टूल्स लिमिटेड। ये कंपनी है जो 12 रुपये और 10 पैसे पे मिल रही है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही वीडियो हम आपको देते रहें। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।